हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी। कैसे हैं दोस्तों? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और प्रार्थना करती हूँ ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। देखिए दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही मज़ेदार है, क्योंकि आज हम आपको बताएंगे आपके ऊपर किस देवी का हाथ है, कौन सी इच्छा आपकी पूरी करने वाली है आपकी इष्ट देवी। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करेंगे। जल्दी से चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली और भी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें, कमेंट सेक्शन में माता रानी के भक्त जय माता दी के जयकारे लगाएं। इसी के साथ अपने माइंड के डाउट्स भी हमारे साथ क्लियर जरूर करें। देखिए स्क्रीन पर आपको तीन फ्लावर दिखाई दे रहे होंगे, फर्स्ट नंबर का, सेकंड नंबर का और थर्ड नंबर का। फर्स्ट नंबर आपको ऑरेंज कलर का दिखाई दे रहा होगा, सेकंड है येलो, थर्ड है रेड रोज। तो इन तीनों में से जो भी आपको समझ में आ रहा है चूज कर लीजिए जल्दी से। चलिए अब पहले नंबर के फ्लावर की बात करें, जिस किसी ने भी चूज़ करा उनके ऊपर किस देवी का हाथ है और उनकी कौन सी इच्छा पूरी होने वाली है और Tarot कार्ड क्या कह रहे हैं आपके बारे में, तो चलिए जान लेते हैं। दोस्तों, पैसों से संबंधित कुछ उतार चढ़ाव आपको नज़र आ रहे हैं, लेकिन चिंता की बात नहीं है। आपके द्वारा बनाई गई योजना की जो वजह है उससे आप खर्चों पर नियंत्रण कर लेंगे। आनंद देने वाली कुछ घटनाएं आपके साथ घटित होगी, कुछ गुड न्यूज़ आपको मिलने वाली है। वो गुड न्यूज़ आपकी जॉब से रिलेटेड हो सकती है या फिर आपकी विवाह में जो अड़चनें आ रही थी इतने दिन से वो दूर होने वाली है, उससे रिलेटेड भी आपको कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है। करियर से संबंधित बहुत बड़ा लक्ष्य हासिल करने के लिए योग्य लोगों से आपका संपर्क बढ़ेगा और वहां से भी आपको कोई गुड न्यूज़ सुनने को मिल सकती है। अपने आत्मविश्वास को बनाए रखें और परिस्थिति पर नियंत्रण रखने की कोशिश करें। बेकार की बातों में ज़्यादा वक्त बर्बाद ना करें। रील्स देखने में, व्हाट्सअप, इंस्टा में ज़्यादा समय बर्बाद ना करें। अपने भविष्य पर, अपने टारगेट पर कंसंट्रेट करने की कोशिश करें। जिन बातों की वजह से आपके मन में लालच है उनसे दूर रहना ही होगा आपको। जहां लालच है वहां आपके लिए दिक्कत खड़ी हो सकती है। कुछ समय आप एकांत में बिताएं, कुछ अकेलेपन में बिताएं, आपको समझ में आएगा कि आखिर आपके साथ क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है और कहाँ आप गलत है, कहाँ आप सही है। थोड़ा आप आत्ममंथन, अवलोकन करने की कोशिश करें। पुराने काम जो अधूरे हैं उनको आगे बढ़ाने का स्रोत भी आपको प्राप्त होगा। बहुत अच्छे दिन हैं आपके लिए, बहुत ही प्रॉफिटेबल चल रहा है समय, आपके लिए लाभदायक चल रहा है। बहुत अच्छा प्रॉफिट होने वाला आपको बिजनेस में, नौकरी में भी अच्छा बेनिफिट आपको मिलने वाला है। कई सारी बातों में आप संतुलन बनाए रखेंगे, जिसकी वजह से जो आप मेंटलिटी, जो टॉर्चर हो रहे थे, जो टेंशन आपको हो रही थी, अब वो टेंशन भी आपकी कम हो जाएगी। जिस तरह आप काम कर रहे हैं उसमें सतर्कता और सावधानी आपको रखनी होगी। खुद के लिए रखें सकारात्मक विचार।
सकारात्मक विचार रखना बेहद ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी आपके ऊपर हावी हो रही है, इस वजह से आपके जितने भी कार्य बनते हैं वो फिर बिगड़ जाते हैं। बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोचते हैं आप, कभी-कभी आप कहते हैं कि नहीं मैं पॉजिटिव सोचूंगा, वापस से आपके ऊपर नेगेटिविटी हावी हो जाती है। तो करिए क्या, नेगेटिविटी को दूर करने के लिए दोस्तों रोज डेली आपको पाँच लौंग, दो कपूर, एक धूप बत्ती, इन तीनों चीज़ों को साथ में जलाना है। उसके बाद घर के चारों कोनों में इससे धुआं देना है, है ना। ये चीज़ें आपको डेली करनी है, तब जाकर आपके घर की, आपके माइंड की नेगेटिविटी दूर होगी। और ईश्वरी शक्ति तो आपके साथ है ही, माँ देवी का आशीर्वाद आपके ऊपर पूरी तरह से बना हुआ, आपकी इष्ट देवी है, आपकी कुल देवी है जो आपका साथ दे रही है और वो हमेशा आप पर आशीर्वाद बनाए रखेगी। आपकी जो समझदारी, जो भोलापन है आपका, जो दिल साफ है आपका, जो दिल कोमल है आपका, इसकी वजह से माता रानी आपके साथ हमेशा बनी हुई है। वो कभी आपको तकलीफ में नहीं देख सकती और जब भी आपके साथ गलत होने वाला होता है, माता रानी पहले ही आपको सतर्क कर देती है। वो पहले ही आपको बता देती है कि आपके साथ कुछ होने वाला है, आप संभल जाइए, आप सावधान हो जाइए। लेकिन आप नहीं समझ पाते हैं, आप भूल जाते हैं कि आपको घबराहट क्यों हो रही है, आपको बेचैनी क्यों हो रही है। उनका एक कनेक्शन है आपसे, आपका माइंड पहले ही समझ जाता है। माइंड को समझ में आ जाता है कि यार कुछ होने वाला है, वो कुछ तो भी सोचने लग जाता है, कुछ भी नेगेटिविटी आपके दिमाग में लाने लग जाता है। तो यही आपका कनेक्शन है देवी से, देवी का पूरा आशीर्वाद आपके ऊपर प्राप्त है और वो आपकी सारी इच्छाएं बहुत जल्द पूरी करेगी। बस माता रानी पर अपनी जो भक्ति है वो बनाए रखें। सेकंड नंबर का रोज़ येलो कलर का जिस किसी ने भी चूज़ करा है, तो देखिए आपके ऊपर जो देवी का हाथ है वो बहुत दिनों से बना हुआ है और आगे भी बना रहेगा। बस देवी का यही कहना है आपसे कि जो आप गुस्सा करते हैं, हर बात में आपको गुस्सा आता है, आप कभी भी बिना सोचे समझे निर्णय लेते हैं, ये थोड़ी आपको जो आदत है अपनी बदलनी होगी। मदद करिए सबकी, जितना ज़्यादा आप मदद करेंगे, दान करेंगे, उतना ज़्यादा आपको अपने माइंड में रिलैक्स फील होगा। आपके माइंड में शांति नहीं है, दिमाग में बिल्कुल शांति नहीं है, बहुत ज़्यादा सोचते रहते हैं, कुछ भी सोच रहे हैं, जो चीज़ काम की नहीं है उसके बारे में भी आप सोच रहे हैं, तो ऐसे कैसे काम चलेगा। अगर आपको आगे बढ़ना है तो सबसे पहले तो आपको टेंशन मुक्त होना होगा। माइंड को रिलैक्स करना है तो दान करिए, जितना दान करेंगे उतना माइंड आपका रिलैक्स होता जाएगा। जितना योग करेंगे, जितना ध्यान मेडिटेशन करेंगे, उतना आपका माइंड रिलैक्स होगा। खुद के बारे में सोचना चालू करें, थोड़ा सेल्फिश बनने की कोशिश करें। आप बहुत ज़्यादा जवाबदारियों में उलझे हुए हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी में उलझे हुए हैं, परिवार में उलझे हुए हैं, ठीक है, सब कुछ अपनी जगह सब सही है, लेकिन थोड़ा सा आपको अपने लिए सोचकर अपनी जो माइंड में जो टेंशन है उसको दूर करना होगा। टेंशन जब तक दूर नहीं होगा आप अच्छे से एंजॉय से लाइफ को नहीं जी पाएंगे। देखिए ना आपको पता है कि आपका जीवन कब तक का है, कि आपके परिवार का जीवन, ना हमें पता है हमारा जीवन कब तक का लिखा है उस भगवान ने, उस ईश्वर ने। तो इस जीवन को जो दिया है तो इसे टेंशन में क्यों बिताओ, अच्छे से जियो, हंस के जियो, एंजॉय करके रहो। जो होना है वो तो होकर रहेगा ना। क्या आपके टेंशन लेने से बदल जाएगा? क्या आपके टेंशन लेने से कुछ हमारी, मान लीजिए अगर फिक्स हो गई है किसी की शादी, ठीक है, किसी की शादी बाई चांस फिक्स हो गई, डेट फिक्स हो गई है, आठ दिन बाद शादी है, अब आप टेंशन ले रहे हो क्या होगा क्या नहीं होगा, आपके टेंशन लेने से क्या वो शादी टल जाएगी? नहीं टल सकती, वो तो होकर रहेगी। इसलिए टेंशन नहीं लेना है, जो चीज़ होनी है, जो पहले से तय है वो होकर रहेगी, आप चाहे कितना ही कुछ भी कर लें। आप बेफिक्र हो जाइए, ईश्वर पर भरोसा रखें, सब कुछ उन पर छोड़ दीजिए, उनको टेंशन दीजिए, वो सब कुछ ठीक कर देंगे, वो आपके साथ गलत होने ही नहीं देंगे। वो आपको हर वक्त चेताते रहेंगे, हर वक्त सचेत करेंगे, हर वक्त सतर्क करेंगे कि बस ये गलतियां मत कर। कुछ गलतियां हैं जो आप हर बार करते रहते हैं, उन गलतियों को आपको करने से बचना होगा। अगर वो गलतियां करने से आप बच जाएंगे तो आप ज़िंदगी में बहुत कुछ हासिल कर पाएंगे। बहुत अच्छी गुड न्यूज़ आपको मिलने वाली है लाइफ में। एक व्यक्ति आपकी ज़िंदगी में आने वाला है जो सारी टेंशन्स को दूर कर देगा, आपको उसके अलावा कुछ सोचने का आपके पास टाइम ही नहीं रहेगा। और एक उम्र होती है प्यार की जो निकल चुकी है, लेकिन फिर भी अब आपको प्यार होने वाला है, तो थोड़ा ध्यान रखें, सावधान रहें। थर्ड नंबर के रोज़ की बात करें तो थर्ड नंबर के लिए Tarot कार्ड कह रहे हैं कि दोस्तों आप बहुत ही आ, ऐसे इंसान है, सहनशील इंसान है, वो हर बात पर आप लोगों की सुन लेते हैं लेकिन बोलना पसंद नहीं करते, तुरंत जवाब देना पसंद नहीं करते हैं, मन में आप रख लेते हैं लेकिन आपको चुभती बहुत है बातें। इसके साथ आप एक ऐसे इंसान हैं जिसने ज़िंदगी में इतना संघर्ष देखा है कि आगे अब आपकी इच्छा नहीं होती कि आप संघर्ष देखें। अब आपकी इच्छा होती है कि जैसा लोग कमा रहे हैं, खा रहे हैं, वैसा अब आपको भी मिल जाए, मिल जाएगा। कर्म अब आपके अच्छे हो रहे हैं, अब आप अच्छे कर्म करने लग चुके हैं। जो पुराना आपका बकाया हिसाब था वो आपने भुगत लिया, अब आपको अच्छा ही मिलेगा। तो अभी भी आपको अच्छे कर्म करने, पॉजिटिव रहना है, सकारात्मक सोचे। कोई आपके साथ कितना ही गलत करे, कितना ही गलत बोले, कितनी अफवाहें फैलाए आपके बारे में, कितना ही बुरा बोले आपके बारे में, आपको उसके बारे में अच्छा बोलना है, अच्छा सोचना। उसके किए की, उसके बोलने की सज़ा उसको ज़रूर मिलेगी, लेकिन अभी हाल फिलहाल में आपको अच्छा सोचना है, अच्छा बोलना है।
एक चीज़ और रखिए, ध्यान रखिएगा कि जो देवी है आपकी इष्ट की जो देवी है वो पूरी तरह से आपके साथ हैं। कभी भी अगर ज़िंदगी में आपको ऐसा लगे कि आप हार मान रहे हैं, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या करना है क्या नहीं करना है, तो बस अकेले में बैठ करके उस ईश्वरीय शक्ति से अपने कनेक्शन को जोड़ने की कोशिश करिए, उनसे बात करिए, आपको सारे सवालों के जवाब तुरंत मिल जाएंगे। हर हर सवालों का जवाब आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर मिलेगा, हर उदाहरण के तौर पर मिलेगा। दिल से, सच्चे दिल से उनसे कनेक्शन बनाने की कोशिश करिए, उनसे अपने सवालों को बताइए कि यार मेरे साथ ये प्रॉब्लम हो गई है, अब मैं क्या करूं। देखिएगा उससे कुछ घंटों के अंदर ही आपको एग्जाम्पल मिल जाएगा, आपके सामने कुछ ऐसा घटित होगा जिससे आपका माइंड क्रिएटिव होगा, आपको मालूम पड़ेगा कि अरे यार ये होना चाहिए था, मुझे इस सवाल का जवाब मिल चुका। या तो कोई मूवी का सीन आ जाएगा, मूवी का सीन नहीं है, आपको आपके सामने कोई घटना ऐसी घटित हो जाएगी जिससे आपको जवाब मिल जाएगा, या फिर मोबाइल में कोई ऐसी चीज़ आ जाएगी जिससे आपको जवाब मिल जाएगा, कोई प्रवचन सुन रहे हैं वहाँ से आपको वो जवाब मिल जाएगा। कुछ भी होगा लेकिन जवाब मिल जाएगा। कुछ भी माइंड के डाउट्स है तो उनके साथ क्लियर करें, उनका पूरा आशीर्वाद, पूरा कनेक्शन आपसे बना हुआ है, सिर्फ आपके कनेक्शन की ज़रूरत है। एक तरफ से तो कनेक्शन फुल मिल रहा है लेकिन एक तरफ से थोड़ा सा हल्का हल्का है, तो आपको जोड़ने की ज़रूरत है। साथ ही बहुत जल्दी आपको गुड न्यूज़ मिलने वाली है, बच्चे की किलकारी गूंज सकती है घर में। गुड न्यूज़ एक और है आपके साथ, आपके जॉब से रिलेटेड है, कोई एग्ज़ाम आप क्लियर करने वाले हैं, गवर्नमेंट एग्ज़ाम, या फिर कोई इंटरव्यू आप क्लियर कर सकते हैं, कोई अच्छा प्राइवेट जॉब में अच्छा स्कोप आपको मिल सकता है, अच्छा पैकेजिंग आपको मिल सकता है, तो प्राइवेट जॉब भी आपके लिए सक्सेस है, ये भी आप कर सकते हैं। कोई अच्छा बिजनेस है जो आपका आगे चलने वाला है तो बिजनेस भी आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। कपड़ा, इलेक्ट्रिक, गोल्ड, सिल्वर, फाइनेंस, ये सारे बिजनेस अगर आप करना चाहें तो आप कर सकते हैं। डेयरी का भी बिजनेस आपका बहुत अच्छा चलेगा। इसी के साथ दोस्तों एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि विवाह में जो अड़चनें आ रही थी इतने दिनों से, अब वो भी आपकी पूरी ख़त्म हो जाएगी। बहुत जल्दी आपके घर में मांगलिक कार्यक्रम आयोजन होगा। तो साथ ही एक उपाय बताने वाले हैं, अगर आपको वो उपाय कर लेंगे आप, हर शनिवार को जाइए आप पीपल के पेड़ पर चौमुखी दीपक लगाइए शाम को जा कर के, और वहाँ पर प्रार्थना करिए, आपकी जो भी तमाम जो भी समस्याएं हैं सब पूरी हो जाएगी पांचवें शनिवार से पहले। ये उपाय आप जरूर करके देखिएगा। शाम को प्रदोष काल में चौमुखी दीपक लगाना है पीपल के पेड़ के नीचे, और ये पीपल का पेड़ मंदिर में होना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखें। तो चलिए दोस्तों, हमारी आज की वीडियो आपको कैसी लगी, पसंद आई हो लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी लिखें, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली और भी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।